Hello, it's me Anu and welcome to my channel which is Anu's all in one. तो जी हाँ गाइज, आज मैं आपको कोई भी एप्लीकेशन से रिलेटेड टिप्स या ट्रिक्स नहीं देने वाली हूँ, बल्कि आपको मैं बताने जा रही हूँ कि एक बार फिर से मोदी सरकार ने हमारी 2022 में एक बड़ा कदम उठाया है, जिसके तहत 59 एप्लीकेशन बैन हो चुकी हैं इंडिया में। 59 एप्लीकेशन बैन हो चुकी हैं। इससे पहले जब हमारा टिकटॉक बैन हुआ था, 29 जून 2020 को टिकटॉक बैन हुआ, उसके बाद ही हमारा सितंबर में हमारे पबजी के साथ आपको 117 एप्लीकेशन बैन हुई थी। उसके बाद फिर, फिर तीसरी लिस्ट आई जो कि सितंबर 2020 में आई थी और उसमें लगभग 43 एप्लीकेशन बैन हुई थी। जैसा कि आप लोग को पता है कि कौन-कौन सी बैन हुई थी, वो सारी लिस्ट आपको पता है। और वो सब अब एप्लीकेशन है भी नहीं, जैसे शी इन वगैरह थी, क्लब फैक्ट्री थी, शेयर इट थी, ये सब बैन हो चुकी थी, बैन हो गई थी सितंबर, अ, नवंबर 2020 में। तो उस बैन के बाद, वो जब बैन हुई थी लोगों को बहुत ज़्यादा झटका लगा था, क्योंकि बहुत सारे लोग टिकटॉक्स में वीडियोस बनाते थे और एकदम से बैन हो गया था। बट जो सरकार कर रही है वो अच्छे के लिए किया था, ताकि जो हमारा डाटा, जैसे कोई भी जेन्युइन एप्लीकेशन होती है वो आपकी परमिशन के बिना आपको अलाउ करना पड़ता है। जैसे गूगल अगर आपसे मा-, माँगता है कि आपको यहाँ लोकेशन बतानी है, आप ओके हैं, तो अगर आप ओके करेंगे तो, तो ही आपका गूगल जो है वो आपकी लोकेशन लेगा, अदरवाइज आप उसको स्किप कर सकते हैं या आप नो थैंक्स पे क्लिक कर देते हैं। बट बाकी जो एप्लीकेशन थी जो मेनली चाइना से रिलेटेड थी, वो आपका बिना परमिशन लिए ही आपका जो डेटा होता है वो कहीं ना कहीं उसका मिसयूज हो जाता है। इसलिए मोदी सरकार ने, जो हमारी सरकार है, उन्होंने बैन करवा दी थी। तो एक बार फिर से 2022 में फिर से वही हो चुका है, जिसमें कि आपका सबसे बड़ा गेम जो कि फ्री फायर है वो बैन हो चुका है। फ्री फायर अब आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा, हालांकि उसका मैक्स वर्जन अभी आपको मिलेगा, बट वो भी थोड़ी देर में, मतलब थोड़ी देर में या कुछ ही दिनों में उसका भी सफाया हो जाएगा। तो कहने का, चलिए तो ये जानते हैं, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि कौन सी बैन हुई है, कौन सी, अ, 54 एप्लीकेशन है जो बैन हो गई। तो चलिए हम लिस्ट दिखाते हैं और आपको, और उनमें आपको नाम भी बताते हैं। पूरी 54 एप्लीकेशन की जो लिस्ट है उनका हम आपको नाम भी बताते हैं और दिखाते भी हैं कि आखिर कौन-कौन सी एप्लीकेशन बैन हो चुकी हैं। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर।
तो गाइज़ ये जो एप्लीकेशन जितनी भी फ्लैश हो रही है आपके सामने, ब्यूटी कैमरा, स्वीट सेल्फी, और इसके बाद ये सोलह और आप देख सकते हैं कैम कॉर्डर, नाइस वीडियो, मतलब ये जितनी भी एप्लीकेशन है ये अब इंडिया में बैन हो चुकी हैं, जिसमें कि बहुत सारे इक्वलाइज़र वाले मतलब म्यूज़िक से जो रिलेटेड थे वो बैन हो चुके हैं, और कैमरा मतलब ब्यूटी से रिलेटेड था जो बैन हो चुका है। और आपका लास्ट में आता है, लास्ट में दिया गया है आपका फ्री फायर लास्ट में है, बट ये भी बैन हो चुका है।
तो देखा गाइज आपने ये 54 एप्लीकेशंस हमारे इंडिया से बैन हो चुकी हैं, अब ये नहीं दिखाई देंगी, जिसमें दो तीन तो आपके जो ये हैं मतलब ब्यूटी से रिलेटेड हैं, जो कैमरे वगैरह से हैं, ब्यूटी कैमरा वगैरह वो सब हैं, और बाकी एप्लीकेशन जिनका मैंने आपको नाम बताया, तो ये सब सारी एप्लीकेशंस जो हैं वो साफ़ हो चुकी हैं, अब ये आपको नहीं मिलेंगी प्ले स्टोर में। तो होप्स हो कि आपको ये जानकारी यूज़फुल लगी होगी और आपको भी पता चला होगा कि कौन सी ये जो एप्लीकेशंस है ये बैन हो चुकी हैं। तो आजकल मोदी सरकार जो है वो बहुत ही ज़्यादा चाइना पे कहिए या भड़के हुए कि वो कुछ भी ऐसा इलीगल या कुछ भी ऐसा बर्दाश्त नहीं करेगी। जो भी आगे भी ऐसी एप्लीकेशन आएंगी तो मे बी तो वो भी आगे भी जा करके वो भी बहुत सारी एप्लीकेशन और भी हैं जो नज़र में चढ़ी हुई हैं उनके, तो हो सकता है आगे जाके वो भी बैन हो जाएं। तो होप्स हो कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। और जी हाँ, एक, एक आपको मैं छोटी सी अपनी राय देना चाहती हूँ कि जो लोग नया यूट्यूब चैनल बना रहे हैं तो वो ज़्यादा चाइना बेस्ड एप्लीकेशन पे ना बनाएं, बिकॉज चाइना एप्लीकेशन कब बैन हो जाएगी आपको पता नहीं, और आपके यूट्यूब भी, यूट्यूब पर अच्छा खासा फ़र्क आ जाएगा अगर कोई भी चाइनीज़ एप्लीकेशन पर आप कोई भी ऐसे वीडियोस बना रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं, तो जब आपका वो बैन हो जाएगी तो आपके यूट्यूब चैनल पे भी फ़र्क आ जाएगा। तो आप लोग उसको ना बनाएं। जो भी इंडिया के एप्लीकेशन है जिनके बारे में है उन्हीं के बारे में अगर आप टिप्स दीजिए तो वो ज़्यादा, मतलब एक, एक थीम लेकर उसको मत चलो। ये नहीं कह रही कि बताओ मत, बताते रहो उसके बारे में, अगर आपको कोई अच्छी जानकारी है तो उसके बारे में दीजिए, बट कोई एक थीम, जैसे अब फ्री फायर का जो गेम था उस पर अगर लोगों के पूरे पूरे चैनल बने हुए हैं, पूरे पूरे ही चैनल है फ्री फायर पे ही, तो अभी वो बैन हो जाएगा तो उसको कौन देखेगा, कोई नहीं देखेगा, तो एक इफेक्ट आ जाएगा। ये नहीं, आप उसको भी करो और उसके साथ में कुछ ऐसा लेके चलो जो जेन्युइन है और इंडिया का है, तो कभी भी आपके चैनल पर कोई फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि व्यूज़ आपको दोनों ही तरफ से मिलेंगे। तो ये छोटा सा एक मेरी जानकारी मैंने ऐड कर दी। तो होप्स हो कि वीडियो आपको यूजफुल लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उसके साथ अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो फटाक से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और मेरी इंस्टा आईडी भी फटाक से जाकर के फॉलो कर लीजिएगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।